Hello everyone, welcome back to my channel. और आज मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ लौंग लता की रेसिपी। इसे बनाना तो आसान नहीं है, लेकिन आपने अगर इस वीडियो को पूरा देखा तो आप बहुत ज़्यादा आसानी से मार्केट वाला ये लौंग लता आप अपने घर पे बहुत ज़्यादा आसानी से बना सकते हैं। ये यूपी और बिहार में बहुत ज़्यादा बेचा जाता है समोसे के साथ। तो चलिए बनाते हैं इसे। सबसे पहले मैंने हाफ़ के जी ले लिया है मैदा और इसको मैंने छान के लिया है। उसके बाद मोइन के लिए मैंने 100 ग्राम तेल लिया है। तो अब मोइन के लिए सबसे पहले बीच में ना मैदे के होल करेंगे और उसके बाद धीरे धीरे करके हमें इसमें तेल डाल देना है। तो यहाँ पे धीरे धीरे करके तेल डालिएगा। आप चाहो तो एक साथ भी डाल सकते हो, जल्दी काम होगा, लेकिन धीरे धीरे करके डालने से आपको अंदाजे का पता चलता जाएगा कि कहीं तेल अधिक ना हो जाए। वैसे ना मोइन एकदम परफेक्ट रेशियो में होता है तो हमारी रेसिपी बहुत ही अच्छी बन के तैयार होती है। तो यहाँ पे मोइन अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। आप दोनों हाथों का प्रयोग करते हुए अच्छे से मिक्स करिएगा। और इसका चेक करने का अंदाज़ा ये है कि आप ना ऐसे मुट्ठी बना के देखिएगा, अगर ये मिश्रण टूट नहीं रहा है मतलब एकदम परफेक्ट हमारा मोइन है। तो इस तरीके से आपको भी चेक करना है। और आप देख सकते हो इसको ऐसे करके देखने पे कैसे ये हो जा रहा है, मतलब हाँ आपको एकदम मोइन परफेक्ट डालना है और हमारा मोइन अच्छे से हो गया है। मुट्ठी बांधने पे ये टूट नहीं रहा है, मतलब परफेक्ट है। तो मोइन हो जाने के बाद हम इसमें धीरे धीरे करके पानी डाल के अच्छा सा डो इसका लगा लेंगे। इसके लिए मैंने ना नॉर्मल टेम्परेचर, मतलब जो रूम टेम्परेचर पे पानी होता है वही यूज किया है। ना गर्म ना ठंडा, कोई भी आपको पानी लेने की आवश्यकता नहीं है। धीरे धीरे पानी डालते हुए हमें इसका ना एकदम सेमी सॉफ्ट डो तैयार करना है, ना ज़्यादा सख्त हो ना ज़्यादा नरम हो। इसी तरीके की कंसिस्टेंसी का आपको डो लगाना है। आप ना इतना चिंता मत करिएगा कि इसका डो जैसे हम नॉर्मल शक्कर पारे बनाते हैं या कचौड़ी के लिए डो लगाते हैं, उसी डो में से इसका भी डो बनता है, या गुजिया के लिए जो डो हम लगाते हैं वही है, बस इसका रूप परिवर्तित हो जाता है। चंद्रकला, गुजिया और ये लौंगलता तीनों सेम ही कैटेगरी में आते हैं। दोनों के अंदर खोआ है, तीनों के अंदर खोआ ही भरा जाता है, बस थोड़ा शेप का डिफरेंस हो जाता है। यहाँ पे हमारा डो बन के प्रॉपर तरीके से तैयार हो गया है। अभी मैं आपको डो को दबा के दिखा रही हूँ। ऐसे दबाने पे अंदर जा रहा है और फिर तुरंत ऊपर आ जा रहा है। और डो अच्छे से बन जाए इसकी निशानी यही है कि जैसे जैसे हम इसे मलते जाएंगे हाथ में और बर्तन में भी कहीं पे भी आपको आटा नहीं दिखेगा। तो इस तरीके से आपको डो बनाना है। रेस्ट करने के लिए मैंने इसको छोड़ दिया है। उसके बाद जो ये मावा है मैंने घर पर तुरंत ही बनाया है, अभी आपको गीला दिख रहा होगा। उसके बाद मैंने इसमें इलायची डाल दिया है, चार इलायची को कूटा है और इसमें डाल दिया है, बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। उसके बाद नॉर्मल चीनी ली है और इसको पीस लिया है और इसमें मिला दे रही हूँ। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा लौंगलता में, आप चीनी ज़रूर डालिएगा। और हाँ, अगर आपको खोया ना डालना हो तो आप इसकी जगह पे सूजी का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो मावा है वो अच्छे से बन के तैयार हो गया। अब डो को देख लेते हैं। इसको मैंने 20 मिनट रेस्ट के लिए छोड़ा है और अभी ना इसको थोड़ी देर हमें मलना होगा। तो जैसे मैं मल रही हूँ इसी तरीके से आपको भी इसे अच्छे से मलना है। उसके बाद ना हम इसमें थोड़ा सा सूखा मैदा ले लेंगे ताकि हमें ना पूड़ियाँ बनाने में आसानी हो जाए।
तो इसमें से हम छोटी छोटी सी लोई लेंगे और अपने जिस भी साइज़ का लौंगलता बनाना हो, वैसे तो घर पे हम छोटे छोटे ही लौंगलता बनाते हैं, दुकान वाला कॉपी करना चाहो तो आप थोड़ा सा पतला और बड़ा लोई लेके और बेल दीजिएगा। आप इसे जितना पतला बेल सकते हैं उतना बेलिएगा। ज़्यादा मोटा रहने पे क्या होगा ना कि ये तेल में जाएगा और गोल्डन ब्राउन का हो जाएगा, फिर आपको खाते टाइम थोड़ा सा अच्छा नहीं लग सकता, इसलिए आपको पतला बेलना है। जैसे मैं बेल रही हूँ और चारों तरफ से सूखा आटा लगाते हुए, और हमारा मोइन इतना परफेक्ट था कि इसे आप बिना सूखे आटे के भी बेलेंगे तो वो अच्छा आसानी से बेल जाएगा। और गुजिया के लिए तो ये डो एकदम परफेक्ट है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने इसको अच्छे से बेल दिया है। इसी तरीके से सभी नर पूड़ियों को मतलब सीट को मैंने अच्छे से बेल के तैयार कर लिया है। अभी आप इसको देख सकते हो कितना नज़दीक से हाथ थोड़ा सा दिख रहा है। बस इसी तरीके का आपको ना इसकी रोटियाँ बनानी यानी सीट बनानी है। तो बस थोड़ी सी स्पेस कर लेंगे और एक प्लेट पे हमें रख लेने हैं थोड़े से जो हमने पूड़ियाँ बनाई हैं उसे, और सारे इंग्रेडिएंट को एक साथ रख लेंगे, पूड़ियाँ और एक खाली ट्रे और जिसमें हम इसे इसको रखेंगे। और उसके बाद जो मावा हमने बनाया था वो पहले मैंने सीट को अच्छे से बिछा दिया है और उसके सेंटर में मैं रख रही हूँ मावा को। आप एक चम्मच, दो चम्मच, डेढ़ चम्मच अपने हिसाब से रखिएगा, जिस साइज़ की ये जो सीट हमने बेली है उस हिसाब से। यहाँ पे एक साइड से मोड़ने के बाद ऊपर हल्का सा हमें पानी लगाना है और अच्छे से इसको कवर कर देना है। आप एक दो बनाएंगे तो आसानी से सिक जाएगा। और जैसे मैं साइड साइड से प्रेस कर रही हूँ इसी तरीके से आपको प्रेस करना है, नहीं तो अगर जैसे ही तेल में जाएगा ना तुरंत खुल के बाहर रह जाएगा और पूरा तेल ख़राब कर देगा। और फिर किनारों को अपोजिट डायरेक्शन में करने के बाद किनारों पर हल्का सा पानी लगाते हुए हमें इसका शेप दे देना है। मैं आपको एक और दिखाऊंगी, बस बहुत आसान है। आप वीडियो को पॉज कर लीजिएगा या धीरे धीरे करके आसानी से देखिएगा, मतलब पीछे करके भी आप देख सकते हो। बहुत आसानी है इसका शेप देना। और उसके बाद बीच में मैं एक लौंग लगा रही हूँ, ये ऑप्शनल है, बस इसका नाम है लौंग लता, तो लौंग लगाना तो ज़रूरी था। आप बिना लौंग लगाए भी इसको बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा एक लौंग लता बनके तैयार हो गया है। इसी तरीके से मैं आपको एक और दिखाती हूँ। सबसे पहले सीट सेपरेट कर लिया मैंने, अच्छे से बिछा दिया है। और उसके बाद ना मैंने यहाँ पे मावा रखा है, एक चम्मच ही मावा रखा है। फिर मैंने सोचा कि एक चम्मच और रख लेते हैं। उसके बाद पहले एक साइड से मोड़ेंगे और फिर ना थोड़ा थोड़ा प्रेस करते जाएंगे हल्के हाथों से, और उसके बाद दूसरी साइड से इसे फोल्ड करेंगे और फिर दोनों को अच्छे से हमें दबाना कि स्टफिंग बाहर ना निकल पाए, जैसे मैं दिखा रही हूँ आपको वैसे ही आपको भी करना है। उसके बाद इसको अपोजिट डायरेक्शन में मोड़ मतलब पलट देना है और उसके बाद किनारों पे हल्का सा पानी लगाना है ताकि ये तेल में जाके खुले ना। और उसके बाद फिर एक लौंग लगाने के बाद हमारा प्रॉपर लौंग लता बन के हो गया है तैयार। तो बस इसी तरीके से आपको भी लौंग लता बना लेना है। इसको बनाने में आपको उतनी समस्या नहीं आएगी जितना आपको सोचने में होगी कि मैं कैसे बनाऊंगी या बनाऊंगा। तो बस इसी तरीके से मैंने खूब सारे लौंग लते बना लिए। मैं आपको जल्दी जल्दी से दिखा देती हूँ कैसे मैंने बनाया है। इसी तरीके से मतलब कुछ में मैंने लौंग लगाए, कुछ में मैंने लौंग नहीं लगाए हैं। साइज़ आप अपने हिसाब से जितना मोटा बड़ा चाहिए उस हिसाब से मेंटेन कर लीजिएगा। मतलब मैंने मीडियम साइज़ के लौंग लता बनाया है। दुकान वाला मैं देने की कोशिश कर रही थी लेकिन कढ़ाई उतनी बड़ी चाहिए तो मैंने बस छोटे छोटे ही बना लिए हैं। तो बस हमारे सारे लौंग लता बन के तैयार हो गए, पाँच लौंग वाले और बाकी सारे आप मैं अभी आपको दिखा देती हूँ कितने लौंग लते मैंने बनाए हैं।
तो बस उतने से मैदे, आधे किलो मैदा से इतने सारे लौंगलता बन के हो गए हैं तैयार। आप काउंट करके बताइएगा कि कितना लौंगलता बना है। तो बस कढ़ाई मैंने गैस पे चढ़ा दी है, अभी हाई फ्लेम है और इसमें मैं डाल रही हूँ तेल। तेल आपको भरपूर मात्रा में डालना है अच्छे से, ताकि जब इसमें लौंग लता जाए फ्राई होने के लिए तो वो अच्छे से फ्राई होके निकले। यहाँ पे आपको एकदम हीट नहीं करना है ऑयल। अभी मैंने तेल डाला है और इस पर झाग वगैरह कुछ नहीं आया है, बस आँच को एकदम धीमा कर दिया है मैंने और एक एक करके मैं इसमें लौंगलते को डाल रही हूँ। आपको अलग अलग करके सभी लौंग लते को डालना है, एक साथ पूरा मत डाल दीजिएगा, धीरे धीरे करके, मतलब कढ़ाई में आपको जितनी स्पेस दिख रही है ना उसी हिसाब से आपको डालना है। तो बस एक एक करके मैं डाल रही हूँ और आप बबल्स पे ध्यान दीजिएगा कैसे बबल्स आ रहे हैं। और ये रेसिपी मैंने दिवाली को बनाई थी, सभी लोगों को बहुत पसंद आई। मैंने जितनी सारी मिठाइयों की रेसिपी शेयर की है ना, सारी दिवाली के दिन ही मैंने बनाई थी। सुबह से मैं लग गई थी मिठाइयों को बनाने में और एकदम हल्के हाथों से आपको पलटना है, या ध्यान दीजिएगा क्योंकि अभी तो इसमें पका नहीं है और जैसे ही हम थोड़ा सा दबाव देंगे ना, इसमें से तुरंत मावा बाहर निकलने लगेगा। बबल्स आप ध्यान दे रहे होंगे, धीरे धीरे फ्राई होते होते ये थोड़ा सा ना खिलने लगा है, ऊपर की तरफ आने लगा है। तो बस नीचे से हल्का सा ना इसकी डायरेक्शन चेंज कर देंगे, मतलब ऊपर पलट देंगे, ऊपर नीचे पलट देंगे और उसके बाद इसको ना ऐसे ही फ्राई होने देंगे। आज मैं आपको दिखा दे रही हूँ कि आज मैंने कैसी रखी हुई है थोड़ी देर बाद में, लेकिन बस इसको अच्छे से सावधानी के साथ पलटना है। अगर थोड़ा भी इधर उधर इसको लगा ना तो पता चलेगा कि इसकी स्टफिंग जो हमने मावा की की है वो बाहर आने लगेगा। और एक बार मुझसे ना इसकी स्टफिंग थोड़ा सा साइड में लग गया था तो वो सारे इस, इसकी स्टफिंग निकलने लगी थी। अभी आप देख सकते हो कितना सुनहरा कलर आया हुआ है। तो ये गलती आपसे ना हो तो इसको ध्यान दीजिएगा, हल्के हाथों से आपको इसको चलाना है ताकि ना जो हम मावा भरे हैं उसके अंदर ये इसको चोट ना लग सके कि बाहर आ जाए। तो बस इसी तरीके से मैं चारों तरफ से इसको चला चला के गोल्डन ब्राउन कलर का कर लिया है, एकदम क्रिस्पी हो गया है और सारी जो लेयर्स हैं आपको अच्छे से दिख रही होंगी। तो बस धीरे धीरे करके इसको हमें तेल से बाहर निकाल देना है और उसके बाद हमारा प्रॉपर लौंग लता बन के हो गया है तैयार। तो इस बैच को तो मैंने पूरा निकाल दिया और जो स्टफिंग निकल गई थी उसकी वजह से इनके ऊपर थोड़े से लेयर्स आ गई हैं, आप सब देख सकते हो। और अभी मैं आपको दिखा रही हूँ कौन से का मतलब किस लौंगलता का ये जो पूरी गलती है वो है। देख सकते हो आप, इसकी स्टफिंग पूरी बाहर निकल गई है और इसकी एक गलती की वजह से सभी को पूरा भुगतना पड़ा, उनकी खूबसूरती छिन गई। तो बस कोई टेस्ट में अंतर नहीं आएगा, बस सेप देखने में थोड़ा सा चीनी का ऊपर आ गया क्रस्ट ना, इस वजह से थोड़ा सा अजीब लग रहा है। उसके बाद फिर से मैंने ना जो बचे हुए लौंग लता थे उसको डाल दिया है। इस बार आपको दिख रहा होगा कि बबल्स कितने जल्दी जल्दी आ रहे हैं, वो आज थोड़ी सी तेज़ थी। तो बस फिर मैंने आज को एकदम ही बंद कर दिया और उसके बाद फिर गोल्डन ब्राउन कलर का जैसे ही ये हो गया तब मैंने इसको निकाल लिया है। आज आपको तेज़ नहीं करना है, अगर आप तेज़ आंच पे करेंगे ना तो वो कलर ले लेगा लेकिन अंदर से भी नहीं पका रहेगा, बस ऊपर से कच्चा कच्चा रहेगा और अच्छा नहीं लगेगा टेस्ट। इसलिए आपको धीमी आंच पे ही इसे फ्राई करना है या मध्यम आंच पे। बस अब हम चाशनी के लिए एक के जी चीनी लिया है मैंने, मतलब 800 ग्राम है, और आप चाहो तो एक के जी भी चीनी ले सकते हो क्योंकि पूरा रस आओ तो बच ही जाएगा, उसका हम चाय बना सकते हैं। तो बस ये चीनी हमारी हो गई है, 800 ग्राम है, और मैं इसमें ना हाफ लीटर से थोड़ा सा अधिक पानी डाला है, ज़्यादा नहीं पानी डाला है।
अब इन दोनों मिश्रण को उठा के हम गैस पे रख देंगे हाई फ्लेम पे, ताकि जल्दी जल्दी से हमारी चाशनी बन के तैयार हो, क्योंकि launglata तो हमने बना ही लिया है। तो बस इसको मैं चला चला के, नहीं, अगर इसे चलाना आप छोड़ देंगे ना तो क्या होगा कि वो नीचे तले में पकड़ लेगा, तो इसलिए आपको इसको लगातार चलाते रहना है। और हाँ, आप वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखेंगे ना तो सारे प्रोसेस मैंने बहुत आसानी से बनाए हैं और ये मैंने खुद बनाया है, तो बस आपको भी आसानी से बनाना समझ में आ रहा होगा। सारी जो प्रॉब्लम आ रही है वो मैं सब आपको बताती जा रही हूँ। बहुत ईजी है इसे बनाना। अगर आपको ये लग रहा हो बहुत भारी है तो नहीं, बहुत ईजी है ये, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। <laughs> मुझे तो पता भी नहीं है रॉकेट साइंस होता भी क्या है। बस इसको चाशनी को अच्छे से हमें चेक करना है। अभी आप देख सकते हो ये हल्की सी चिपचिपी लग रही है, मतलब ना एक तार की चाशनी है ना प्रॉपर चाशनी है जो होती है। बस गैस को बंद कर देंगे, बस हल्का सा चिपचिपा लग रहा है ये, मतलब इससे अधिक पकाएंगे तो वो एक तार की चाशनी बन जाएगी। ऐसी ही आपको चाशनी बनानी है launglata के लिए। अगर आपने इससे ज़्यादा इसे पका दिया तो क्या होगा कि वो थोड़ा सा ना इस पर चीनी के क्रस्ट दिखने लगेंगे, वो जमने लगेगी। आवाज़ सुन के आप पता लगा सकते हो कितना क्रिस्पी बना हुआ है ये। तो बस ये भी बहुत ज़्यादा गर्म है तो इसको भी गर, ये भी गर्म है, चाशनी भी गर्म है, तो दोनों को एक साथ डाल देंगे। और हाँ, खौलते टाइम ना इसमें launglata कभी मत डालिएगा, इससे क्या होगा कि ऊपर की जो launglata की परत है वो ज़्यादा नरम हो जाएगी। तो हल्का सा चीनी का चाशनी जो है ठंडा हो जाएगा, बस गर्म रहना चाहिए ऊपर से, मतलब उतना गर्म नहीं होना चाहिए कि ऊपर से ना ऐसे वाष्प हो वो दिखे। एक एक करके सभी launglata को मैंने डाल दिया है इसके अंदर। थोड़ी देर इसे भिनने देंगे पाँच मिनट के लिए और फिर इसे चलाएंगे और उसके बाद अपने मन पसंदीदा बर्तन में निकाल के सर्व कर लेंगे। और जो बाकी जो बचे हुए launglata हैं फिर इसी में डालना है हमें। आप चाहो तो इसको डुबो के भी रख सकते हो, लेकिन दुकान पे आपने देखा होगा कि वो चाशनी में डुबो के जब आप ख़रीदने जाते हो तो निकाल के देते हैं। तो आप ऐसा भी कर सकते हो, जब आपको खाना हो तभी आप चाशनी में डुबो और निकाल के खा लो। यहाँ पे मैं अब इसको निकाल रही हूँ। देखने में ये बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है, लेकिन खाने में ये बहुत ज़्यादा सुंदर है। मेरे गांव में जो दुकानों में launglata मिलता है उनसे मैंने बहुत ज़्यादा tasty बनाया है ये launglata. लेकिन अगर आपको भी इच्छा हो रही हो launglata बना के खाने की तो आप ज़रूर से ट्राई करिएगा। बनाने में आपको ज़्यादा समय तो नहीं लगने वाला है। मैंने दो बजे से स्टार्ट किया था बनाना और तीन, साढ़े तीन हुआ था, बन गया आसानी से। तो बस आपको भी इसी तरीके से बनाना है, बहुत आसान है इसे बनाना। और जैसा कि मैंने आपको ये रेसिपी में सारे टिप्स और ट्रिक दिए हैं, इसी तरीके से आप बहुत ज़्यादा आसानी से बना सकती हो और आपको कहीं नहीं मिलने वाला है ऐसे टिप्स और ट्रिक। तो इस तरीके से आप ज़रूर बनाइएगा। मैदे की सीट अच्छे से तैयार करके आपको रख लेनी है, आसानी होगी। फिर मावा में चीनी डाल के तैयार कर लेना है और उसके बाद ना इसका अलग से एक बार सेप देते रहिएगा और उसके बाद एक साथ बना के अलग अलग रखिएगा ताकि ये चिपक ना जाए, क्योंकि हमें रिस्क नहीं लेना है। एक साथ एक के ऊपर एक रख देंगे तो पता चले चिपक जाए। उसके बाद तेल को एकदम धीमा गर्म करिएगा और उसके बाद एक एक करके तेल में डाल दीजिएगा फ्राई होने के लिए। और जैसे ये गोल्डन ब्राउन कलर का क्रिस्पी हो तुरंत तेल से बाहर निकाल लेना है और उसके बाद चाशनी बना के चाशनी में डाल देनी है। एक तार की चाशनी नहीं बनानी है, हल्की चिपचिपी चाशनी बनानी है। उसके बाद अभी मैं आपको इसको तोड़ के दिखा देती हूँ कितना सुंदर बना हुआ है और पूरा जो इसका रसाव है अंदर तक गया हुआ है। तो इस तरीके से laung lata आप ज़रूर बनाइएगा। और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, इतनी सारी मैंने मेहनत की है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा। Thanks for watching, bye guys.